हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है दयालुता के साथ बढ़े। इस टॉपिक के ऊपर हम आपको आज की इस वीडियो में निबंध बताएंगे कि अगर आप ऐसे कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहे हो और आपको ऐसे लिखना नहीं आता तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स बताएंगे जिससे आप अपने ऐसे को औरों के ऐसे से बेटर बना सकते हैं और आपकी फर्स्ट पोजीशन भी आ सकती है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो स्टडी से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में इसकी ये पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी तो वो भी मैं आपको बताऊंगी, उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को लाइक भी करना है। तो देखिए, सबसे पहले जो भी हमारे एसे का टॉपिक है, जैसे दयालुता के साथ बढ़े, तो 750 वर्ड्स के अंदर आपको ये एसे लिखना है। तो हमने ये पूरा एसे लिखा है। तो सबसे पहले आपको टॉपिक लिख लेना है। आप कलरफुल शीट या प्लेन शीट भी ले सकते हैं एसे लिखने के लिए। उसके बाद जब भी हम अपना एसे स्टार्ट करते हैं तो एक स्लोगन के साथ स्टार्ट करते हैं या फिर एक क्वाटेशन के साथ स्टार्ट करते हैं, जैसे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, आप कलरफुल पेन से भी लिख सकते हैं, सिंपल पेन से भी लिख सकते हैं स्लोगन या फिर हेडिंग। उसके बाद हमारे एसे की सबसे फर्स्ट हेडिंग होगी परिचय। या तो आप परिचय लिख सकते हैं या फिर भूमिका लिख सकते हैं। परिचय भूमिका के अंदर हम जिस भी टॉपिक के ऊपर ऐसे लिखने वाले हैं, जैसे यहाँ पे दयालुता के ऊपर लिखना है कि दयालुता के साथ कैसे बढ़ना है, तो उसके बारे में आपको पाँच या छः लाइन बता देनी है। तो हमारे एसे की सेकंड हेडिंग होगी दयालुता का अर्थ। तो इसके अंदर हम दयालुता का अर्थ बताएंगे, उसका मीनिंग बताएंगे कि दयालुता होती क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे दो तीन जो भी विद्वान हैं उन्होंने परिभाषा दे रखी है, तो इस पैराग्राफ के अंदर आपको वही लिखनी है जो मैंने लिखा हुआ है। अगर आपको इसकी पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी जाके चेक कर सकते हैं। तो देखिए, दयालुता का अर्थ बताना है। यहाँ पे विभिन्न विद्वानों और धार्मिक शास्त्रों ने अतीत में दयालुता को अलग तरह से परिभाषित किया है। दयालुता का अर्थ किसी की ज़रूरत के समय मदद करना है, न किसी चीज़ के बदले में, न ही समय सहायक के लाभ के लिए, बल्कि उस व्यक्ति की मदद के लिए। दयालुता की परिभाषा अलग हो सकती है, लेकिन सभी का जो मतलब है वो एक ही निकल कर आता है। उसके बाद हमारे एसे की जो है थर्ड हेडिंग होगी दयालुता के साथ बढ़ना। कि देखिए, जो आपका टॉपिक है एसे का वो मेन यही है कि दयालुता के साथ बढ़े। तो देखिए, इसको आप थोड़ा सा लेंथी लिख देंगे, यानी कि इसके बारे में आपको कम से कम एक से डेढ़ पेज का लिखना है। तो मैंने भी यहाँ पे इसके बारे में बड़ा ही लिखा है। तो जो भी हमारा एसे का टॉपिक होता है उसके ऊपर हम ज़्यादा जो है सेंटर पॉइंट होता है तो उसके बारे में हम ज़्यादा लिखेंगे। ठीक है, तो दयालुता के एक पैराग्राफ आपका ये हो जाएगा और उसके बाद आप इसके बीच में एक स्लोगन ऐड कर सकते हैं। स्लोगन हम आपको बता देंगे। तो देखिए, इसमें दयालुता के बारे में लिखना है कि दयालुता के साथ हम अपने जीवन में कैसे आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको कोई वर्ड समझ में नहीं आ रहा है तो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो देखिए, इसको हमने दो पैराग्राफ के अंदर करके लिखा है। एक पहला हमने आपको दिखा दिया था और दूसरा पैराग्राफ ये है। जब भी कोई पैराग्राफ ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो आपको ऐसे दो तीन वर्ड का स्पेस छोड़ के तो आप सेकंड लाइन से यहाँ पे स्टार्ट कर दें, जैसे कि हमने लिख रखा है।
ज़रूरतमंदों के पास समय मदद के लिए जाना और पीड़ा का निदान करने की पहल करना करुणाशीलता के बड़े कृत्य हैं। तो यहाँ पे इसके बारे में आपको लिखना है। अगर आप बिना हेडिंग के अपना ऐसे लिखेंगे तो आपका जो है ऐसे इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहेगा, क्योंकि जो चेकर होता है, एग्जामिनर होता है, वो यही देखता है कि बच्चे को किस चीज़ की नॉलेज है। तो इन छोटी छोटी टिप्स से आप अपने ऐसे को अच्छा बना सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे दयालुता और कर्म का महत्व। दयालुता और कर्म का जो है मानव जीवन में क्या महत्व होता है, तो इसके बारे में लिखा है हमने। यहाँ पे देखिए एक स्लोगन भी लिखा है, तो आप हर हेडिंग के बाद में एक एक स्लोगन ऐड कर सकते हैं। ये स्लोगन आपको नेट पे भी मिल जाएंगे या फिर आप खुद से भी बना सकते हैं। और स्लोगन को आप अगर ऐसे के बीच में लिखते हैं तो ब्लैक पेन से लिखें या फिर कलरफुल पेन से। तो देखिए उसके बाद महत्व के बारे में लिखना है कि करुणा और करुणा का और दया का जो हमारे जीवन में क्या महत्व होता है। तो जीवन में मनुष्य के कर्म ही उसके भाग्य का निर्माण करते हैं। दुनिया में जो भी लोग हैं वो अपना कर्म करते हैं, लेकिन किसी को इसका अच्छा परिणाम मिलता है तो कोई अपने नतीजे। उसके बाद देखिए जब भी आपका ऐसे पूरा हो जाएगा तो सबसे लास्ट में आपको हेडिंग डालनी है निष्कर्ष। निष्कर्ष तो इसमें आपको लास्ट में जो है पूरा एस्से का आपका निचोड़ आ जाएगा। तीन चार लाइन के अंदर आपको अच्छे से लिख देना है, यानी कि आपको एक अच्छा सा एस्से को जो है फिनिश टच देना है। उसके बाद लास्ट में भी यहाँ पे हमने एक स्लोगन ऐड कर दिया है। तो स्टूडेंट ये था हमारा एस्से। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.